daily current affairs के पिछले लेक्चर में हमने कंप्लीट की थी स्टोरी वल्चर की। वल्चर में शुरू से लेके अंत तक जितना भी हमें जानना है पूरे कॉन्सेप्ट हमने डेवलप किए थे, कंजर्वेशन एफर्ट्स कितने चल रहे हैं वो सारा कुछ, उनकी सारी स्पेसीज देखी थी जो इंडिया में हैं, और साथ ही साथ UPSC के प्रीलिम्स में वल्चर से रिलेटेड एक जो क्वेश्चन आया था वो भी हमने किया था। उसी ट्रैक पे आज हम लोग करेंगे Crocodile. और Crocodile मैं अगर आपको बताऊं तो UPSC के प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडिया में Crocodile की कौन सी स्पेसीज पाई जाती है ये भी मैं आपको बताऊंगा, और ओवरऑल ये Crocodile जो वर्ड है ये स्पेसीज के लेवल पे है, फैमिली के लेवल पे है, किस लेवल पे है, और आप डिफरेंट टाइप के Crocodile को कैसे डिफ्रेंशिएट करें, ये तो एक जनरल नॉलेज के लिए, लेकिन UPSC के हिसाब से आपको जानना पड़ेगा कि इंडिया में Crocodile की स्पेसीज कौन-कौन सी हैं, साथ ही साथ जानना पड़ेगा कि उनकी हैबिटेट क्या है, उनकी प्रॉब्लम्स क्या हैं, कैसे जो है उनकी आबादी गिर रही है, और साथ ही साथ ये जानना होगा कि IUCN के हिसाब से उनकी कंजर्वेशन स्टेटस क्या है और डिफरेंट एफर्ट्स जो हैं गवर्नमेंट की तरफ से क्या हैं। ये करने के बाद UPSC में चूंकि मैंने बोला कि ये फेवरेट टॉपिक है, तो UPSC में जो MCQ Crocodile से रिलेटेड आया होगा आज तक उसको हम लोग डिस्कस कर लेंगे और सॉल्व भी कर लेंगे, और पूरा Crocodile का टॉपिक जो आपको कहीं से रेफर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले बात ये उठेगी कि, कि ये Crocodile होता क्या है। देखिए Crocodile सबसे पहले तो ये जानिए कि ये एक रेप्टाइल है, जैसे आपका स्नेक रेप्टाइल होता है, लिजर्ड रेप्टाइल होता है, उसी तरह Crocodile रेप्टाइल है। दूसरी बात इसका हैबिटेट क्या है, कहाँ पे रहता है, ये पानी में रहता है, ज़मीन पे रहता है, तो ये इसका हैबिटेट जो है वो सेमी एक्वेटिक है। सेमी एक्वेटिक का मतलब है कि ज़मीन पे भी काफ़ी टाइम बिताएगा, पानी में भी काफ़ी टाइम बिताएगा, और इसके दिन में टाइम बिताने का ये मतलब है कि इसका जनरली जो फूड वगैरह आता है वो पानी से आएगा, मछलियों वगैरह को खाता है, इसीलिए इसको सेमी एक्वेटिक बोलते हैं। बाकी ब्रीदिंग जो होती है इसकी हवा में ही होगी, ये ऐसा नहीं कि मछलियों की तरह इसमें गिल्स होंगे और वहाँ पानी से वो ऑक्सीजन निकाल लेगा, नथिंग लाइक that. साथ ही साथ कुछ Crocodile के स्पेसीज में सॉल्ट ग्लैंड्स भी होते हैं। सॉल्ट ग्लैंड क्या करते हैं, जो सॉल्टी वाटर है उसको फिल्टर करके बाहर निकाल देते हैं सॉल्ट, उनमें ये कैपेसिटी होती है। तो Crocodile की कुछ स्पेसीज आपको सॉल्ट वाटर Crocodile के फॉर्म में भी मिलेगी। वो सॉल्ट वाटर की टॉलरेंस क्यों डेवलप होती है? सॉल्ट वाटर की टॉलरेंस इसलिए डेवलप होती है कि एक्स्ट्रा जो उनके अंदर बॉडी में सॉल्ट चला गया पानी से, सॉल्टी वाटर में, समुद्री वाटर में, उनको निकालने के लिए, बाहर एक्सपेल करने के लिए उनके पास सॉल्ट ग्लैंड होते हैं। तो ऐसे भी स्पेसीज हैं। अब दूसरी बात कि Crocodile कहाँ पाए जाते हैं। देखिए अगर ये अर्थ है तो ये जो ट्रॉपिकल एरिया है, ट्रॉपिकल एरिया में Crocodile पाए जाते हैं। That means कि अगर आप कॉन्टिनेंट के हिसाब से बात करें तो Crocodile आपको मिल जाएंगे यहाँ पे अफ्रीका में, इंडिया में तो मिलेंगे ही, तो आपको एशिया में भी Crocodile मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको Crocodile मिलेंगे अमेरिका में और ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया के भी इस एरिया में मिल जाएंगे आपको Crocodile, ऑस्ट्रेलिया में और साथ ही साथ यहाँ पे अमेरिका में। तो ये हैं Crocodile की रेंज। इतने सारे कॉन्टिनेंट में आपको आराम से Crocodile मिलेगा। देखिए Crocodile ऐसे तो एक फैमिली होती है एनिमल के क्लासिफिकेशन में, उसका नाम है क्रोकोडाइलिडाई, क्रोकोडाइलिडी। फैमिली का जो नाम है क्रोकोडाइलिडी है, ये आपको याद नहीं रखना है, लेकिन इसी को हम लोग लूजली क्रोकोडाइल बोल देते हैं इस फैमिली को। तो ये कोई एक स्पेसीज नहीं, इसके अंदर कई स्पेसीज होती हैं। और अगर ओवरऑल बात करें कि क्या-क्या इंक्लूडेड है इस क्रोकोडाइली फैमिली में, तो आप खुद देखिए, इसमें इंक्लूडेड है एलिगेटर्स, एलिगेटर्स जो कि आपके साइड कम होती या नहीं होती। दूसरा केमैन्स, ये दोनों फैमिली एली एलिगेटर, एलिगेटर की एक फैमिली होती है, उसमें मतलब क्रोकोडाइल ओवरऑल बड़ा क्लासिफिकेशन हो गया, उसमें एक फैमिली है एलिगेटर की, उसमें एलिगेटर्स होते हैं और केमन्स होते हैं। और आपका फेवरेट घड़ियाल भी आएगा इसी में क्रोकोडाइल में, और, और एक क्रोकोडाइल ही हो गया नॉर्मल वाला। तो क्रोकोडाइल, घड़ियाल, एलिगेटर, कैमन का एक अलग से ग्रुप, ये तीन अलग अलग फैमिलीज हैं, लेकिन ओवरऑल भी इनको मिला जुला के हम लोग क्रोकोडाइल बोलते हैं, इसमें कोई कंफ्यूजन आपको ना हो। तो आप समझ लें, यहाँ से अगर इसको डिलीट कर दें आप, क्योंकि आपके यूपीएससी के लिए ये इंपॉर्टेंट है, एक होता है घड़ियाल, एक होता है क्रोकोडाइल और एक होता है एलिगेटर कैमन का ग्रुप। तो अभी तक मेन क्या हो गया, तीन हो गए ना, एक एलिगेटर और केमन की फैमिली, दूसरा क्रोकोडाइल की फैमिली, तीसरा घड़ियाल, वो इंडियन घड़ियाल ही होता है, ठीक है। कैसे आप डिफ्रेंशिएट करेंगे? देखिए घड़ियाल को आप आराम से डिफ्रेंशिएट कर लेंगे, क्योंकि इसका जो है माउथ एकदम पतला है, घड़े जैसा है, इसीलिए इसको घड़ियाल भी बोलते हैं। मुझे तो सुराही जैसा लगता है, इसको तो डिफ्रेंशिएट कर लेंगे। लेकिन can you tell me the difference, बचपन में खोजते थे ना डिफरेंस, बताओ इन दोनों के बीच में, एलिगेटर केमैन एक ही साथ मान लीजिए, एलिगेटर और क्रोकोडाइल के बीच में डिफरेंस बता सकते हैं आप? आप ओवरऑल तो सारे को क्रोकोडाइल बोल दीजिए चलेगा, लेकिन साइंटिफिकली सारे क्रोकोडाइल नहीं है, ये अलग-अलग फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो आप मुझे एलिगेटर और क्रोकोडाइल में डिफरेंस बता सकते हैं? चलिए मैं आपको बताता हूँ। थोड़ा सा देखिए, एलिगेटर का ये शेप देखिए और क्रोकोडाइल का शेप देखिए, आपको कौन सा यू शेप लग रहा है थोड़ा सा और कौन सा वी शेप लग रहा है? क्रोकोडाइल का देखिए आप थोड़ा सा ज़्यादा वी शेप है, राइट, और इसका जो है थोड़ा ज़्यादा यू शेप है। दैट मीन्स कि एलिगेटर का मुंह जो होता है थोड़ा ब्रॉड होता है ना। दूसरी बात देखिए, थोड़ा सा लेंथ भी देखिए, मतलब इसमें पतलापन और लंबा है। आप यहाँ से तुलना करिए ना, लाइन लगभग यहाँ खींचेगी। दैट मीन्स कि क्रोकोडाइल थोड़ा वी शेप होता है और उसकी स्नॉट जो होती है थोड़ी लंबी होती है। ये तो एक डिफरेंस है, लेकिन वो तो एज के हिसाब से, मतलब ये हेड वाला तो डिफरेंस है, इसमें कोई शक नहीं है। एक और बहुत बड़ा डिफरेंस है, एलिगेटर को देखिए और क्रोकोडाइल को देखिए। यहाँ पे एलिगेटर के जो जॉज होते हैं, आपको नीचे की जॉ के टीथ दिख रहे हैं क्या? नहीं ना। नीचे की जो उसकी जॉ के टीथ होती है, जैसे हमारा होता है ना अंदर चला जाता, उस तरह से होता, ऊपर वाला तो बाहर दिख रहा है आपको, लेकिन नीचे की जॉ का देखिए टीथ आपको ऐसे निकला हुआ नहीं दिख रहा ना। लेकिन क्रोकोडाइल का देखिए, है ना। Crocodile के यहाँ पे आपको टीथ दिख रहे हैं, ऊपर दिख रहे हैं ना, वो ऊपर निकले हुए होते हैं। इनके क्या होता है कि Crocodile का एकदम बराबर फिटिंग होती है। एलिगेटर का देखिए कि नीचे वाला पोर्शन जो जॉ है वो छोटा है, Crocodile का ऑलमोस्ट बराबर है। तो जो फिटिंग ऐसी है कि Crocodile के नीचे वाले टीथ आपको ऐसे निकले हुए दिखेंगे कई सारे, है ना। तो खास करके ये दो जो हैं इससे काफ़ी डिफ्रेंसिएशन हो जाता है। तो ये तरीका है, बाकी मिलते जुलते ही हैं। अब ऐसे तो मोस्टली आपके Crocodile जो होते हैं वो फ्रेश वाटर होते हैं, मोस्टली क्या होते हैं, फ्रेश वाटर होते हैं। लेकिन अगर आपसे UPSC पूछ देगी कि सारे Crocodile फ्रेश वाटर होते हैं, ऐसा नहीं है। इसमें से कुछ समटाइम्स सॉल्ट वाटर भी होते हैं। क्यों? क्योंकि उनमें सॉल्ट एक्सपेल करने का ग्लैंड होता है, समटाइम्स सॉल्ट वाटर। और इंडिया में है salt water crocodile. And trust में UPSC कभी कभी आपसे ये भी पूछ देती है कि फलाना ऑर्गेनिज्म वेजिटेरियन है कि कार्निवोरस है, तो Crocodile जो है कार्निवोरस होते हैं। ये तो आपको सबको पता है, क्रोकोडाइल्स आर कार्निवोरस। अब एक बार ये मैप देखिए, Crocodile की वेरियस जो स्पेसीज है ना उनका ये मैप है। इंडिया में आप देख रहे हैं Crocodile पैलुस्ट्रिस, ये वाला ग्रे वाला पूरा भरा पड़ा है Crocodile पैलुस्ट्रिस। लेकिन इंडिया में बस यही Crocodile है क्या? ऐसा नहीं है। इन एरिया में देखिए आपको Crocodile पैलुस्ट्रिस भी दिख रहा है और साथ ही साथ आपको Crocodile पोरोसस भी दिख रहा है। ये वाला एरिया देखिए, इसमें आपको Crocodile पैलुस्ट्रिस भी दिख रहा है, ये कलर भी दिख रहा है, और साथ ही साथ Crocodile पोरोसस भी दिख रहा है आपको, येलो वाला कलर, जो कोस्टल एरिया है। आज की सिचुएशन ये है कि ओवरऑल Crocodile के अगर लिविंग स्पेसीज की बात करें तो 16 स्पेसीज हैं पूरे वर्ल्ड में जिनको रिकॉग्नाइज किया गया है, और काफ़ी जो है एक्सटिंक्ट हो चुके पहले या उनकी डेथ हो चुकी उससे इवॉल्व हो गया कुछ, लेकिन ओवरऑल Crocodile के आज की डेट में 16 स्पेसीज हैं जो कि थ्राइविंग है वर्ल्ड में। आपको सारी नहीं जाननी है, आपको क्या जानना है जो इंडिया में है। तो इंडिया में 16 में से कौन सी है, ये देखिए mugger crocodile. अभी आपको दिखाया था ना पैलोस्ट्रिस का मैप, आपने देखा ना पूरे इंडिया में मोस्टली जो फैला हुआ है कौन सा है सबसे ज़्यादा, क्रोकोडाइलस पैलुस्ट्रिस, यही mugger crocodile बोला जाता है। पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में मैप में आपने मैप में आप फिर से देख लीजिए कहाँ कहाँ पाया जाता है। अच्छा, ये कहाँ रहता है ये Crocodile? आपको Crocodile पैलुस्ट्रिस या mugger crocodile जो इंडिया वाला है वो आपको रिवर्स में मिल जाएगा, स्वाम्प्स में मिल जाएगा, दलदली में, लेक्स में भी मिल जाएगा, और कभी-कभी कोस्टल स्वाम्प्स में भी आपको मिल जाएगा, लेकिन जनरली वो सॉल्ट वाटर में एरिया में नहीं होता। क्यों? क्योंकि कोस्टल एरिया में सॉल्ट वाटर Crocodile अलग से होता है, और यही पे नाम है सॉल्ट वाटर Crocodile, जो अभी अभी आपने देखा क्रोकोडाइलस पोरोसस। ये सॉल्ट वाटर Crocodile की बात करें तो बस इंडिया में मिलेगा ऐसा नहीं है, ये आपके नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया में भी मिलेगा, साउथ ईस्ट एशिया में मिलेगा, और ये ब्रैकिश वाटर में होता है। मरीन एनवायरनमेंट के बगल का जो पानी है फ्रेश वाटर, उससे मिलके जो सॉल्ट वाटर मिलता है वहाँ पे मिलेगा। और आपको बताऊँ, अगर mugger crocodile की बात करें, सॉल्ट वाटर Crocodile की बात करें, तो सॉल्ट वाटर Crocodile की ही साइज़ बहुत ज़्यादा होती है। और तीसरा जो है ये एग्जैक्टली Crocodile नहीं है, लेकिन उसको रिजेंबल करता है, और वही घड़ियाल है। इसकी फैमिली है गैविलिडी करके, ये सब आपको याद नहीं रखना, ये भी सेमी एक्वेटिक है, एकदम Crocodile की तरह दिखता है, लेकिन इसका स्नॉट जो होता है थिन होता है। हम लोग उसको Crocodile ही बोलते हैं, घड़ियाल को भी।
बट एग्जैक्टली वो उससे सिमिलर है। इसके दो स्पेसीज हैं अभी, है ना। तो एक तो आपके घड़ियाल है और एक दूसरा फाल्स घड़ियाल है, वो आपको नहीं जानना है। लेकिन घड़ियाल जो है वो गैवेलियस गंगेटिकस है। देखिए इंडिया में ही इसीलिए गंगेटिकस नाम पड़ा है। ये घड़ियाल का अलग से मैप है, आप इसको देख लीजिए एक बार। यहाँ पे चंबल रिवर का रेंज देख रहे हैं, इसमें आपको घड़ियाल मिलेगा इधर, है ना। नेपाल वगैरह के एरिया से जो कई रिवर आ रही हैं वहाँ पे भी आपको घड़ियाल मिलेगा। केन रिवर, सोन रिवर में भी घड़ियाल मिलेगा। कोलकाता के हुगली में, आपके उड़ीसा के महानदी में भी घड़ियाल मिलेगा आपको। फिर जो बांग्लादेश में जमुना रिवर बन जाती है जो हमारे कंट्री से जाने के बाद ब्रह्मपुत्रा, उसमें भी मिलेगा। ब्रह्मपुत्रा रिवर में भी आपको घड़ियाल मिलेगा। और ब्रह्मपुत्रा की जो ट्रिब्यूटरी है सुबानसिरी और लोहित, जो मैंने आपको मैपिंग में पढ़ा है, उसमें भी घड़ियाल मिलेगा। और यहाँ पे एक सेरलुई रिवर है आपके नॉर्थ ईस्ट में, वहाँ भी घड़ियाल मिलेगा। तो घड़ियाल का ऐसे जो है, और आपकी जो हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इधर उत्तर प्रदेश में होगी ना, हाँ उत्तर प्रदेश में, तो वहाँ भी आपको घड़ियाल मिलेगा। अब मैं आपको ले चलता हूँ, आपने समझ लिया ओवरऑल स्ट्रक्चर। घड़ियाल एग्जैक्टली Crocodile नहीं है, सिमिलर है। बाकी आपके जो आपने पढ़ा सॉल्ट वाटर Crocodile और दूसरा Crocodile जो आपने पढ़ा नॉर्मल जिसको मगर बोल रहे हैं, तो अब मैं इंडिया में जो जो स्पेसीज है उनका डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, क्योंकि UPSC के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है ये। ये हो गई तीन species, mugger crocodile, salt water crocodile और घड़ियाल। नंबरिंग कर दे रहा हूँ। आपने मैप तो देख ही लिया, घड़ियाल का अलग से देख लिया, इंडिया में कहाँ कहाँ पाया जाता है, कौन कौन से रिवर में, मिला जुला के गंगा से मिलते जुलते रिवर में पाया जाएगा। आप भूल ना जाएं, इसलिए एक बार आपको मैप फिर से दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए इंडिया का एरिया है ये, लेकिन इंडिया के एरिया के अलावा पाकिस्तान में देखिए, है ना, नेपाल के रेंज में देखिए, ये सारे रेंज में आपको इंडियन सब कॉन्टिनेंट में क्या दिख रहा है, Crocodile, क्रोकोडिलिया पैलुस्ट्रिस, और ये क्या है, mugger crocodile. तो इसका रेंज आपने देख लिया इंडियन सब कॉन्टिनेंट, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। और क्रोकोडिलियस पोरोसस ये कहाँ पे आपके, आपके इस एरिया में है, राइट। ये कौन सा है, ये है आपका मगर वाला, सॉरी हाँ ये जो है ओवरऑल इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जो डार्क ग्रे दिख रहा है वो Crocodile पैलुस्ट्रिस है, जो कि mugger crocodile है। और Crocodile पोरोसस क्या है, वो सॉल्ट वाटर Crocodile है, जो कि ऑब्वियसली कोस्टल एरिया में पाया जाता है। लेकिन आप देख रहे हैं श्रीलंका में भी ऐसा पाया जाता है, तो श्रीलंका में भी सॉल्ट वाटर Crocodile मिलेगा और थोड़ा बहुत आपके नॉर्थ ईस्ट के एरिया में भी मिलेगा, जहाँ पे कोस्टल एरिया है। नॉर्थ ईस्ट मतलब म्यांमार वगैरह के एरिया में भी थोड़ा बहुत मिलेगा, है ना। उसके अलावा और भी जगह पे है, आपको मैंने बताया था ऑस्ट्रेलिया वगैरह में भी मिल रहा है, साउथ ईस्ट एशिया में भी मिल रहा है। कौन, सॉल्ट वाटर Crocodile. और mugger crocodile भी उधर थोड़ा बहुत है, लेकिन घड़ियाल बस आपकी कंट्री में जहाँ पे मैंने आपको दिखाया वो है, और वो अलग स्पेसीज है, याद रखिएगा, डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, सिमिलर है। अब हम एक एक करके सबको डिस्कस करते हैं तीनों को, आपको सब कुछ जानना है जो मैं बताने वाला हूँ आपको। देखिए mugger crocodile की बात करें तो ये जनरली आपके फ्रेश वाटर में मिलता है, लेक हो, रिवर हो, ऐसी कंडीशन में। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये इस्चुएरीज वाले एरिया में, सॉल्ट वाटर वाले एरिया में, कोस्टल एरिया में नहीं रह सकता, वहाँ भी थोड़ा बहुत पाया जाएगा। लेकिन अगर कहीं पे सॉल्ट वाटर Crocodile ऑलरेडी रह रहा है तो वहाँ पे mugger Crocodile अवॉइड करेगा उस टेरिटरी को। बात करें अगर अभी कहाँ पे है ये, तो देखिए और भी कुछ कंट्रीज में है, लेकिन मेनली ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ही है, मेनली इंडियन सब कॉन्टिनेंट में है। और उसमें भी आपको जान के ताजुब होगा कि भूटान में और म्यांमार में, इन दो कंट्री में ये ऑलरेडी एक्सटिंक्ट हो चुका है। इसको खतरा किस बात से है? देखिए सारे एनिमल का एक खतरा तो हमेशा रहता है और वो होता है हैबिटेट डिस्ट्रक्शन। उनका फ्रैगमेंटेशन हो रहा है, कई सारे डैम वगैरह प्रोजेक्ट बन रहे हैं तो हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो रहा है, फ्रैगमेंटेशन हो रहा है हैबिटेट का। साथ ही साथ कई बार मेडिसिन वगैरह में साउथ ईस्ट एशिया वगैरह में भी इसका यूज़ किया जाता है, तो कभी-कभी स्मगलिंग की भी बात आ जाती है मारने के बाद, पोचिंग कह सकते हैं आप इसको, समटाइम्स इट ऑल्सो हैपेंस। आप जानते ही हैं इनके लेदर वगैरह का यूज़ करते हैं, उसके चमड़े का बहुत कुछ बनाते भी हैं। कंजर्वेशन स्टेटस क्या है बेचारे मगर की? अगर हम बात करें आई यू सी एन की, तो आई यू सी एन में इसको वल्नरेबल रखा गया है, अभी भी एक बड़े एरिया में है। अगर साइट्स की बात करें, conservation of international trade in species करके जो है, साइट्स की बात करें तो वहाँ पे अपेंडिक्स वन जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसमें डाला गया है। और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की अगर बात करें तो इसको वहाँ पे स्केड्यूल वन में डाला गया है। दूसरा जो है हमारा ये है सॉल्ट वाटर Crocodile, और इसके बारे में ये कहा जाता है कि अगर लिविंग Crocodile की बात करें तो ये लार्जेस्ट है सॉल्ट वाटर Crocodile. इसको हम लोग इस्टुएरिन Crocodile भी बोल सकते हैं क्योंकि वो इस्टुएरिक एरिया में रहता है जहाँ पे रिवर और समुद्र मिलते हैं, क्योंकि सॉल्ट वाटर होता है। इंडिया में वेरी फेमसली आपको याद रखना है, सुंदरबन की जो इस्टुएरीज है, जहाँ पे मैं गया भी था तो मेरे बोट के करीब ये लोग बैठे रहते थे, सुंदरबंस वाले एरिया में वेस्ट बंगाल में हो जाएगा, इसकी बहुत पॉपुलेशन है। फिर उड़ीसा में अगर बात करें तो फेमस है भीतर कनिका नेशनल पार्क, बहुत अच्छा कंजर्वेशन किया गया है भीतरकनिका नेशनल पार्क उड़ीसा में, और सुंदरबन में भी है। वहाँ पे सॉल्ट वाटर Crocodile बहुत मिलता है। साथ ही साथ अंडमान निकोबार आइलैंड के अराउंड भी मिल जाएगा सॉल्ट वाटर Crocodile. ओवरऑल अगर बात करें तो ये बस इंडिया में नहीं है, इंडिया के अलावा आपको ये साउथ ईस्ट एशिया में भी मिलेगा, जैसे मैंने आपको मैप में दिखाया था येलो वाला, और आपको ऑस्ट्रेलिया के नॉर्दर्न एरिया में भी सॉल्ट वाटर Crocodile देखने को मिलेगा। और जो वल्नरेबिलिटीज़ mugger Crocodile की हैं सेम इसकी भी होंगी। अगर प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें यहाँ पे तो आई यू सी एन के हिसाब से जो है सॉल्ट वाटर Crocodile क्या है, आई यू सी एन के हिसाब से लीस्ट कंसर्न है, कोई इशू नहीं है।
और अगर बात करें साइट्स की तो वहाँ पे ये अपेंडिक्स वन में है, लेकिन उसमें भी जो ऑस्ट्रेलिया वगैरह है वहाँ पे इतना ज़्यादा है कि ऑस्ट्रेलिया वगैरह के एरिया में इसको साइट्स के अपेंडिक्स टू में डाल दिया गया। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की बात करें तो ऑब्वियसली आप इसको उतनी ही कंजर्वेशन स्टेटस है जितनी टाइगर की होती है, तो वहाँ पे वन में डाला गया है। अब जो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है वो आपका घड़ियाल है। ये जो है हिमालयन गंग जो रिवर्स होती है ना उनके फ्रेश वाटर में पाया जाता है, या उनके ट्रिब्यूटरी में पाया जाएगा तो आपको चंबल में भी दिख जाएगा, अदरवाइज़ ये हिमालयन रिवर्स में एकदम फ्रेश वाटर में पाया जाता है। इसीलिए ये वाटर की क्लीनलीनेस का इंडिकेटर भी है। वाटर अगर गंदा हो गया, फ्रेश वाटर नहीं है, तो घड़ियाल नहीं पाया जाएगा। ऐसे तो हिमालयन रिवर की बात है, लेकिन अगर सबसे इंपॉर्टेंट कोई रिवर है जहाँ पे आपका घड़ियाल पाया जाता है तो वो है आपकी Chambal river. Chambal wild life sanctuary में घड़ियाल का प्रोटेक्शन हो भी रहा है। चंबल को भूलेंगे नहीं आप घड़ियाल के लिए, ठीक है। बाकी गंडक घाघरा सब जगह मिलेगा हिमालयन रिवर में, लेकिन यमुना के ट्रिब्यूटरी और बाद में यमुना जो आपकी गंगा में मिलती है, तो चंबल रिवर में घड़ियाल की बहुत पॉपुलेशन है। प्राइमरी हैबिटेट चंबल ही है, बाकी रिवर्स जो है उसकी सेकेंडरी हैबिटेट है, जो मैप में आपको दिखाया था मैंने। अब ये फ्रेश वाटर में रहता तो इसके मतलब खतरा क्या होगा? सैंड माइनिंग वगैरह से इसको इशू हो रहा है, पॉल्यूशन से इशू हो रहा है, बाकी पोचिंग वगैरह तो इंसान हर चीज़ की करता है, और इसकी इतनी पतली स्नॉट होती कि कुछ बिगाड़ भी नहीं पाता। इसी कारण घड़ियाल की पॉपुलेशन में बहुत जल्दी से गिरावट हुआ है। और घड़ियाल की अगर कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें आईयूसीएन के हिसाब से तो आपको जानकर ताजुब होगा, ये एनिमल बेचारा क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, इसको आप कभी नहीं भूलें। और बाकी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल वन में और साइट की साइट्स की अपेंडिक्स में भी अपेंडिक्स वन में। बाकी इसके लिए चंबल में कोशिश की जा रही है कंजर्वेशन के लिए, और साथ ही साथ सॉल्ट वाटर Crocodile की भी पॉपुलेशन बढ़ाई गई है, खास करके भीतरकनिका नेशनल पार्क में काफ़ी बढ़ाई गई है। अब यहाँ पे आपके लिए एक बहुत interesting fact, Orissa is the only state having all the three species. That means कि उड़ीसा में आपको घड़ियाल भी मिलेगा, मगर भी मिलेगा, mugger crocodile भी मिलेगा, और साथ ही साथ सॉल्ट वाटर Crocodile भी मिलेगा। तीनों मिलते हैं वहाँ पे, पता है। इसीलिए जब घड़ियाल का कंजर्वेशन या मगर के कंजर्वेशन की बात करें तो उसमें उड़ीसा टॉप पे आता है। उड़ीसा का जो भीतरकनिका नेशनल पार्क है और केंद्रापाड़ा डिस्ट्रिक्ट वहाँ पे है, केंद्रापाड़ा, यहाँ पे जो बड़े जोर शोर से कंजर्वेशन की जाती है और 2020 के अराउंड उसकी सेंसस भी की गई थी और काफ़ी पॉपुलेशन इनकी बढ़ी है। अब गेस करिए हम लोग क्या करेंगे, यूपीएससी में जो Crocodile या आपके जो भी है, देखिए अगर Crocodile बोलें तो खाली Crocodile होता है, अगर क्रोकोडिलियन फैमिली बोलें कुछ आया था? अच्छा, Crocodile बोले तो खाली Crocodile होता है, और अगर क्रोकोडिलियन फैमिली बोलें साइंटिफिकली स्पीकिंग तो उसमें आपके सारे जो मैंने आपको 16 स्पेसीज बताए थे वो भी आएंगे, और साथ ही साथ आपका घड़ियाल भी आएगा। मतलब इंडिया में घड़ियाल हो, आ, मगर हो, जिसको हम लोग मगरमच्छ बोलते हैं, मगर Crocodile, या फिर सॉल्ट वाटर Crocodile, ये तीनों क्रोकोडिलियन फैमिली में आते हैं। और ओवरऑल अगर खाली Crocodile बोलेंगे तो बस Crocodile होगा, उसमें घड़ियाल नहीं आएगा, ठीक। लेकिन आप यही तीनों याद रखें Crocodile के नाम पे, सिंपल। थोड़ा सा आंखों पे जोर देखिए, क्वेश्चन देखिए, बाकी मैं पढ़ दे रहा हूँ। ये क्वेश्चन आया था UPSC के प्रीलिम्स में 2008 में। पहला स्टेटमेंट था salt water Crocodile is found in the Andaman and Nicobar Islands. देखिए क्वेश्चन में ये नहीं बोल रहा है कि is found only in Andaman and Nicobar Island, तो ये तो ट्रू है ना, salt water Crocodile is found in the Andaman and Nicobar. अभी तो बताया था थोड़ी देर पहले कि अंडमान एंड निकोबार में पाया जाता है salt water Crocodile, coastal area में पाया जाता है बाकी उड़ीसा वगैरह के। दूसरा, shrew and tapir are found in Western Ghats of the Malabar region. अब ये क्वेश्चन जो है, पहला स्टेटमेंट तो Crocodile के नॉलेज से हमें मिल जाएगा, दूसरा नहीं मिलेगा। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, ये कभी मैं आपको बाद में पढ़ा दूंगा। ये Western Ghats of Malabar region में पाए जाते हैं श्रू एंड तापीर, और पहला तो आपको बता ही दिया, लेक्चर से मिल गया, तो इसका सी आंसर था 2008 में। फिर ये वाला क्वेश्चन आ गया देखिए UPSC में 2010 में। इसमें ये पूछा कि कुछ प्रोटेक्टेड एरिया दिया और वो किस चीज़ के लिए फेमस है। पहला था Bhitarkanika Orissa, salt water Crocodile के लिए फेमस है कि नहीं फेमस है, वो तो तीनों के लिए फेमस है। पहला स्टेटमेंट सही हो गया। डेजर्ट नेशनल पार्क राजस्थान, देखिए 2010 में भी आया था, इस बार भी UPSC में 10 साल बाद रिपीट किया। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए फेमस है, यस सही बात है, 1 एंड 2 सही हो गया। एराविकुलम केरला जो है वहाँ पे हुलॉक गिबन मिलेगा। ये कैसे सही हो सकता है? मैपिंग की इतनी क्लासेस कराई मैंने, नॉर्थ ईस्ट का जब करा रहा हूँ, हर स्टेट में लास्ट में एक स्लाइड होती है हुलॉक गिबॉन की। Hoolock gibbon is found in the north east of India, okay. तो आप अभी तक के मेरे लेक्चर से आराम से क्वेश्चन सॉल्व करते थे, कर सकते थे 2010 का। लास्ट वाला रॉन्ग है, हुलॉक गिबन जो है आपके नॉर्थ ईस्ट में पाया जाता है। उसकी भी मैंने आपको दो स्पेसीज बताई हैं, अच्छे से बताया, मैपिंग का लेक्चर कर लीजिएगा, 1 एंड 2 आंसर होगा। कई कई बार आप लोगों को लगता होगा कि क्या इतना पढ़ा रहा है, रेलिवेंट नहीं है क्या। ये देखिए UPSC के 2017 के पेपर में आया था। If you want to see gharials in their natural habitat, which of the following is the best places to visit? Bhitarkanika जाओगे घड़ियाल को देखने के लिए नेचुरल हैबिटेट में, कि चंबल रिवर में जाओगे, पुलिकट लेक में जाओगे, कि दिपोरबिल में जाओगे? ठीक है कि उड़ीसा में तीनों स्पेसीज पाई जाती हैं, लेकिन भीतरकनिका नेशनल पार्क की बात करें तो वो सॉल्ट वाटर के Crocodile के लिए फेमस है, ओके। मैंने आपको क्या बोला था, ओवरऑल Crocodile के बहुत जगह पे मिल जाएंगे आपको, सॉरी घड़ियाल बहुत जगह पे मिल जाएंगे, गंगा के, हिमालयन रिवर में कई जगह मिल जाएंगे, लेकिन मैंने आपको प्राइमरी कहाँ बोला था, फर्स्ट कहाँ बोला था, चंबल रिवर पे जोर डाला था ना, तो इसका आंसर होगा चंबल रिवर। तो इतने सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो गए। तो इस छोटे से लेक्चर को मैं यहीं समाप्त करूंगा। घड़ियाल आपका अलग से हो जाए तो मुझे अच्छा लगेगा, फिर बाकी जो है अलग से करा दूंगा, ठीक है, अलग से। आज रात सोच रहा हूँ ढेर सारे लेक्चर ले आऊँ, <laughs> ठीक है, आज की रात होना है क्या, हो जाने दो।
आज। Thank you so much अपना साथ देने के लिए, साथ रहने के लिए यार, अच्छा लगता है पढ़ाना, मज़ा आता है। Thank you so much.